आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
Grass, insects, frog, birds, human. In this food chain who get maximum energy? यहाँ पे बोला गया है कि ये जो गिवन फूड चेन है वहाँ पे मैक्सिमम energy किसको मिलता है। तो according to 10% law of energy transfer अगर देखा जाए तो क्या होता है बेसिकली कि energy जो है वो टोटल energy से सिर्फ हम कह सकते हैं कि 10% energy ही नेक्स्ट ट्रॉफिक लेवल पे ट्रांसफर होता है और यही चीज जो है वो वापस से अनदर लेवल पे 10% हिसाब से ट्रांसफर होता है। जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पे अगर हम लोग ग्रास में देखते हैं कि 10,000 जूल ऑफ energy प्रोड्यूस हो रहा है तो उसके नेक्स्ट ट्रॉपिक लेवल यानी इंसेक्ट में सिर्फ 1000 जूल ऑफ energy ही प्रोड्यूस होगा। फ्रॉग में अगर देखा जाए तो 100 जूल ऑफ energy पाया जाएगा। बर्ड्स में 10 जूल ऑफ energy और ह्यूमन में सिर्फ 1 जूल ऑफ energy सस्टेन होगा, जिससे कि हम कह सकते हैं कि जितना यहाँ पे हायर ट्रॉपिक लेवल होगा उतना ही लो जो है वो energy ट्रांसफर पाया जाएगा। इसलिए मिनिमम energy जो होगा वो हो जाएगा यहाँ पे हम कह सकते हैं टू द ह्यूमन, और मैक्सिमम जो होगा वो हो जाएगा यहाँ पे जो कि हमारे प्रोड्यूसर्स हैं। तो इसी हिसाब से हम कह सकते हैं कि यहाँ पे ग्रास जो है वो प्रोड्यूसर्स है जिसका energy जो है वो मैक्सिमम होगा और ह्यूमन का energy जो है वो मिनिमम पाया जाएगा। तो इसलिए हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे ग्रास, जिसका मैक्सिमम energy यहाँ पे कंसिडर होता है।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।